ओम हन्मते नमा नमस्कार मित्रों मैं अविरलत्रवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल लेती मित्रों आज बात करते हैं साप्ताहिक राजफल की दिनांक 5-12-2020 से दिनांक 12-12-2020 तक कैसा रहेगा हमारी 12 रासियों का भविस इसके बारे में आप चर्चा करते हैं शुरुआत करते हैं रासि चक्र की प्रिथम रास एर्थात में एक रास से इस सप्ताहांत में कोई सुगत समाचार प्राप्त होगा रासि चक्र की दिती रास सर्थात ब्रखरास इस सप्ताह स्वास्त में तेजी से सुधार होगा आर्थिक प्रगत होगी किसी कारी के पूर्ण होने से आपके प्रभाव तथा वर्चसों में ब्रद्ध होगी चली आ रही सबस्याओं का अंत होगा कोई नई उपलब्ध प्राप्त होगी रासि चक्र की दिती रास अर्थात में थुन रास इस सप्ताह स्वास्त अच्छा रहेगा आर्थिक प्रगत होगी और बाहरवा सम्मान का लाप प्राप्त होगा कोई बड़ी खरीद कर सकते हैं आकस्मिक धनलाब हो सकता है सप्ताहंत में कोई सुखद समाचार प्राप्त होगा रासी चक्र की चतुर्स रास अर्थात करकरास इस अपता स्वास्थ अच्छा रहेगा आर्थिक इस्तिस सामानी रहेगी किसी कारी के पूर्ण होने से आपके प्रभावत तथा वर्चत सुमें ब्रद्ध होगी किसी नई जिम्मेवारी का निर्वाहन करेंगे कारोबार में लाब होगा धार्विक यात्रा के योग हैं रासी चक्र की पांचुई रास अर्थास सिंग रास इस अप्तास स्वास्ति में सुधार होगा आर्थिक प्रगत होगी जीवन साती का सहयोग वा सानिध प्राप्त होगा चली आ रही समस्याओं का अंत होगा पारिवारिक दायत्तों की पूर्थ होगी जुएवा सट्टे से लाप प्राप्त होगा रासिचक्र की छठी रास अर्थाद करन्यारास इस अप्ता स्वास्थिके प्रस्चेत रहें, मौसमी रोग हो सकते हैं, उदरवा नेतर विकार के प्रस्चेत रहें, दामपत्य सुख में ब्रद्ध होगी, आकस्मिक धनलाव के योग बन रहे हैं, संतान के समंद में सुखद समाचार प्राप्त होगा रास्य चक्र की साथवी रास, अर्थाद तुला रास, इस सप्ता स्वास्थिके प्रस्चेत रहें, आर्थिक प्रगत होगी, आकस्मिक धनलाव के योग हैं, पारिवारिक उत्तर दायतों की पूर्त होगी, भूराजस समंदी मामलों में सफलता प्राप्त होगी, बिदेश य पहरवा सम्मान का लाप्राप्त होगा देवदर्शन की अभिलासा पूर्ण होगी रासी चक्र की नवीरास अर्थाद धन्रास इस अप्तास्वास्ति के पर सजग रहें मौसमी खासी जुखाम हो सकता है आर्थिक स्थित में सुधार होगा रोजगार के अवसरों में ब्रद्ध होगी संतान के दायतु की पूर्ध होगी कोई सुकत समाचा प्राप्त होगा रासी चक्र की दस्वीरास अर्थाद मकर रास इस अप्तास्वास्ति सामाने रहेगा आर्थिक स्थित में उतार चड़ाव संभव है जीवन इस तर में ब्रद्ध होगी राजद्वार से उपहारवा संवान का लाप्राप्त होगा विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं रास इचक्र की ग्यार्वीरास अर्थाद को मरास इस अप्तास्वास्ति अच्छा रहेगा आर्थिक विकास का कोई नया मार्ग प्रसथ होगा पारिवारिक दायत्तों की पूर्थ होगी ग्रह परगी वस्तों में ब्रद्ध होगी वाहन सुख में ब्द्धि होगी धार्मिक आत्रा के योग बन रहे हैं रास इचक्र की बार्मीरा सर्थाजमिन रास इस अप्ता स्वास्ति के पर सजग रहे हैं मौसमी रोग हो सकते हैं आर्थी क प्रगत्ध होगी मन औरंजन के अउसर प्राप्त होंगे चली आ रही समस्याओं का अंत होगा किसी लंबित कारी के पूर्ण होने से मन प्रशन होगा देव दर्शन की अभिलासा पूर्ण होगी मित्रों यह था हमारा सापताहिक रासफल जो कि दिनांक 512-2020 से दिनांक 12-12-2020 तक हमारी समस्त 12 अगासियों पर प्रभावी रहेगा मित्रों अगर हमारे वीडियोज आपको अच्छे लग रहे हैं तो कपया लाइक करिए सेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब आउसे करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार नमस्कार